आप सभी को नमस्ते, राम राम। भगवान करे आपका दिन शुभ हो। पिछली दफे हमने देखा था कि बारहसिंघाओं का ट्रांसलोकेशन kanha से बांधवगढ़ करना था, तो जो बारह बारहसिंघा बांधवगढ़ ले जाए गए वो वहां पहुंच के मरे हुए पाए गए, और जो छह बारहसिंघा केजेस में kanha में ही छोड़ दिए गए थे कि उनको बाद में ले जाया जाएगा, वाप, वापस आने पे वो भी केजेस में मरे हुए पाए गए kanha में ही। तीन बारहसिंघा एंक्लोजर में ट्रैंक्विलाइजर इंजेक्शन लगाते समय गलत एम के कारण मर चुके थे। तो टोटल 21 बारहसिंघा इस एक्सपेरिमेंट में खत्म हो गए। और चूंकि बारहसिंघाओं की पॉपुलेशन 200 से सिर्फ थोड़ी अधिक थी, तो ये करीब करीब 10% बारहसिंघा इस एक्सपेरिमेंट में मर गए। ये एक फेलियर था, और फेलियर्स और सक्सेस ये दोनों कड़ियां किसी भी काम के करने में आती रहती हैं। लेकिन ये ऐसा नहीं था कि ये 1982 की शुरुआत में ये पहला एक्सपेरिमेंट था जहां पे बारहसिंघाओं को ट्रांसलोकेट किया जाना था। हमने जब लोगों से बात की जो कि बारहसिंघा ट्रांसलोकेशंस में इन्वॉल्व थे, और हमने जब हिस्ट्री पढ़ी, तब पेपर्स पढ़े, रिसर्च पेपर्स, तो हमें ये ज्ञात हुआ कि बारहसिंघा इसके पहले भी ट्रांसलोकेट किए जा चुके थे। 1978 के मई महीने में डॉक्टर पीसी कोतवाल kanha के पहले रिसर्च ऑफिसर बन के वहां पहुंचे। डॉक्टर पीसी कोतवाल आज तो रिटायर हो चुके हैं और भोपाल के किसी अंदरूनी इलाके में रहते हैं जहां हम जाके उनसे मिले थे। आप लोग शायद ही कभी डॉक्टर पीसी कोतवाल से मिले, तो आप पीसी कोतवाल से भले ही ना मिल पाए, आप kanha में खासकर एक जगह उनका काम देख सकते हैं। अगर आप kanha जोन से किसली की तरफ आए और kanha घाट होते हुए आए, तो kanha घाट की जो छोटी मोटी पहाड़ियां हैं, उन सारी पहाड़ियों में आपको एक अजीब सी घास दिखेगी जो कि खड़ी नहीं होती है घास जैसी, जो कि थोड़ा सा एक दो इंच शुरुआत में जमीन से ऊपर एक दो इंच खड़ी होती है और उसके बाद लेट जाती है जमीन पे ही। तो ये घास आपको kanha में और कहीं दिखाई दे, नहीं देगी, वो सिर्फ kanha घाट की पहाड़ियों पे ही आपको दिखती है। ये घास डॉक्टर पीसी कोतवाल ने आसपास के kanha के आसपास के किसी गांव में देखी थी और उसको देखते ही उनके मन में ये कौन था कि अगर ये घास kanha घाट की पहाड़ियों पे लगा दी जाए तो बरसात के मौसम में उन पहाड़ियों से मिट्टी का स्खलन नहीं होगा और इसलिए वो जो लैंडस्केप है वहाँ का वो सुरक्षित रहेगा, कंजर्व्ड रहेगा। तो ये सोचने के कुछ समय बाद डॉक्टर पीसी कोतवाल उस गांव में गए और वहां से वो घास ले अपने साथ में लेते आए और ये घास उन्होंने खुद एक हेल्पर के साथ, वो हेल्पर एक लड़का था जिसका नाम था मंगलू, लेकिन वो मंगलू बैगा नहीं था, वो मंगलू था। तो उसके साथ में मिलके इन पीसी कोतवाल ने खुद अपने हाथों से ये घास उन पहाड़ियों पर रोपी। तो आज जब आप जाएं kanha घाट से तो घास आसानी से नजर आती है, वो आज भी है। और इतने सालों की बारिश के बाद में भी kanha घाट की पहाड़ियों से किसी मिट्टी का क्षरण नहीं हुआ है। पीसी कोतवाल 1978 में, 1978 में kanha पहुंच चुके थे। इन 1979 में डॉक्टर वाइजनर, जो कि एक जर्मन एक्सपर्ट वेटरनेरियन थे, उनको पवार साहब ने kanha बुलाया और वे काफी समय kanha में रहे और उन्होंने एक इंटेंसिव ट्रेनिंग kanha के कुछ चुनिंदा व्यक्तियों को दिए। वो ट्रेनिंग थी ट्रैंक्विलाइजिंग के ऊपर कि ट्रैंक्विलाइजिंग गन में किस तरीके से आप ट्रैंक्विलाइजिंग डार्ट सिरिंज डालेंगे और किस तरीके से आप शूट करेंगे, साथ में उसमें ट्रैंक्विलाइजर कौन सा होगा उसके बारे में भी ये ट्रेनिंग थी। और इस ट्रेनिंग का आखिरी पार्ट ये था कि थ्योरी जब आपको सारी सिखा दी गई तो इसी चीज का आप एक्सपेरिमेंट करिए चीतलों के ऊपर, क्योंकि चीतल kanha में बहुतायत में पाए जाते हैं। तो अगर किसी चीतल की मौत हुई इसमें तो वो बहुत बड़ी क्षति नहीं होगी। तो ये सब करने के बाद में डॉक्टर कोतवाल ट्रैंक्विलाइजेशन में एक्सपर्ट हो गए। उसके बाद में डॉक्टर वाइजमैन के जाने के बाद में डॉक्टर कोतवाल ने चीतलों पर ये एक्सपेरिमेंट करना जारी रखा, क्योंकि कोई चीतल मरा नहीं उनसे, बेहोश सब हुए। तो जब उनके मन में ये पक्का हो गया कि वो एक्सपर्ट हो गए हैं सही में, तब 1981 में जून में डॉक्टर कोतवाल ने दो लोग दो लोग साथ में लिए। एक व्यक्ति थे मिस्टर माखन लाल धनगर, जो कि आज सौंफ इलाके में रेंजर हैं, और दूसरे व्यक्ति थे जिनका नाम था तिलवरिया। तो इन दोनों के साथ में हाथी पर बैठ के कोतवाल साहब kanha मेडो पहुंचे और वहां पहुंच के जब उन्हें एक बारहसिंघाओं का ग्रुप दिखाई दिया तो उन्होंने निशाना लगा के ट्रैंक्विलाइजिंग डार्ट जो था उसको एक फीमेल के हिप का निशाना बना के उस पर छोड़ा, तो पूरा ग्रुप भाग गया।
साथ में वो फीमेल भी भागी थोड़ी देर और उसके बाद में वो गिर गई। और वो जैसे ही गिरी तो धनगर हाथी से उतरे और साथ में तिलवरिया भी उतरे और तिलवरिया ने उस फीमेल barasingha को जो कि गिरी हुई थी उसको जकड़ लिया, जिससे कि वो हाथ पांव ना हिलाए। तो तिलवरिया जो कि अच्छा हृष्ट पुष्ट आदमी था, उसके जकड़ने के बावजूद वो barasingha अपने हाथ पांव, अपने पांव हिला रही थी। तब तक धनगर भी वहां पहुंच गए और उनने भी अपना वजन barasingha पे डाल दिया कि थोड़ी देर के बाद में वो barasingha शांत हो गई। उसके बाद में केज वहां लाया गया और उस केज में उस barasingha को ट्रांसफर करके उसको Supkhar ले जाया गया और एक मेडो जिसका नाम है चकरवाह, तो उस मेडो में उस केज को छोड़ खोल के उस फीमेल barasingha को छोड़ा गया। तो बहुत हिचकती हुई केज से बाहर निकली, थोड़ी चली, रुक गई, फिर गिर गई, उसके बाद फिर खड़ी हुई, फिर चली और फिर वो घास चरने लगी वहां। काफी देर तक डॉक्टर कोतवाल वहां बैठे रहे और जब उनके मन में ये पक्का हो गया कि ये ठीक है, तो फिर वो वहां से वापस kanha आ गए। इस एक महीने में, जून के महीने में, इस तरीके से आठ barasingha ले जाके चकरवाह मीडो में छोड़े गए सूपखार में। उन आठ में से एक barasingha की गर्दन, चूंकि वो केज में बहुत उछल कूद किया था उसने, तो वो टूट गई। तो उसको जब छोड़ा गया तो उसका, उसकी पूरी गर्दन और उसका सिर एक एंगल में एक तरफ रहता था, सीधा नहीं रहता था। बाकी सात barasingha सही सलामत थे। और ये करीबन चूंकि महीना भर इस पूरे काम में लगाया गया, तो जो शुरुआत के जो barasingha लाए थे, पहला barasingha जो था वो एक महीने के बाद भी बढ़िया मौज में था। तो वो आठ बारासिंघाओं में से सात तो बहुत मौज में थे। आठवां barasingha जिसकी गर्दन टूट गई थी, वो एक बहुत अजीब सा दृश्य प्रस्तुत करता था जितने दिन वो रहा उतने दिन, कि सात barasingha अपनी सर उठा के चले जा रहे हैं और ये अपनी गर्दन एक तरफ करके चल रहा है या चल भी रहा है तो उसी तरह से चल रहा है। हालांकि कुछ दिनों में वो barasingha मर गया, तो सात barasingha बचे रहे और वो खुशहाल थे। तो ये था बारासिंघाओं का पहला ट्रांसलोकेशन जो कि पूरी तरह सफल रहा था। हालांकि कालांतर में हम भोपाल की हिल क्रेस्ट सोसाइटी पर में पहुँचे, जहाँ काफ़ी ऊंचाई पर एक छोटा सा घर था, जिसमें एस एम हसन, जो कि kanha के उस समय के 1978-77 के असिस्टेंट डायरेक्टर थे, वो रिटायरमेंट के बाद वहाँ रहते थे। मिस्टर सत्येंद्र तिवारी, उनकी मदद से और इधर उधर पूछ पाछ के हम लोग हिलक्रेस्ट सोसाइटी में एस एम हसन के घर पहुँचे। थोड़ी देर के बाद में हसन साहब आए तो तिवारी जी ने उनसे कहा कि मैं बारासिंघाओं के ट्रांसलोकेशन के बारे में जानने आया हूँ। तो हसन साहब हमें बताने लगे कि barasingha तो ऐसा है साहब कि पहले तो सिर्फ kanha में ही पाए जाते थे, फिर उनको सौंफ में पहुंचाया गया था। उसके बाद का जो उपक्रम था वो ये था कि उनको मुक्की लाना था। यहाँ पे हसन साहब बोलते बोलते रुक गए और फिर अचानक से कहते हैं कि आपको पता है कि मेरा ट्रांस, ट्रांसफर हो गया था, 1977 में ही मेरा ट्रांसफर कर दिया गया था और मुझे मुक्की से घड़ी गढ़ी भेज दिया गया था। अब गढ़ी में तो मेरे लायक कोई काम था नहीं, और वैसे भी गढ़ी का इलाका आज से चार पांच दशक पहले रहा हो, बहुत घना जंगल, लेकिन आज वहां कोई जंगल नहीं है। उसमें मानव बस्ती इतनी हो गई है कि आपको जानवर तो दिखते हैं, लेकिन वो वही जानवर होते हैं जिनको हम मनुष्य कहते हैं। और मनुष्यों से बात करने में मुझे कोई इंटरेस्ट था नहीं। मैं जंगल में रहते रहते, सालों जंगल में रहते रहते आदी हो गया था प्राकृतिक प्राकृतिक वातावरण का और जानवरों का। तो मेरे पास में बोर होने के अलावा और कोई चारा नहीं था। हालांकि अपनी बोरियत हटाने के लिए मैं छोटे मोटे कुछ भी काम, कोई भी काम कर लिया करता था। तो एक दिन मैंने हमारे जो कमरे थे उसमें से एक अलमारी थी, उस अलमारी के सबसे ऊपर के शेल्फ में एक ट्रैंक्विलाइजिंग गन रखी हुई थी और वो गन अपने केस में थी। तो खैर मैंने उसको, उस केस को निकाला, उसको खोल के गन निकाल ली और उसको साफ करने लगा। उसमें कोई धूल भी नहीं थी, कुछ नहीं था, वो बाकायदा एनक्लोज थी केस में। लेकिन मुझे तो कुछ काम करना था तो मैं वो वो गन साफ करने लगा। और खाली दिमाग भूतों का घर ऐसा कहा जाता है, लेकिन मेरे दिमाग में कोई भूत नहीं थे उस समय। मेरे दिमाग में अचानक ये कौन था, kanha यहां से ज्यादा दूर नहीं है, kanha में barasingha है और उनको एक और ज्योग्राफिकल इलाका देना जरूरी है जिससे कि कोई भी बीमारी अगर फैले तो वो बचे रहे। और साथ में Supkhar भी गढ़ी से बहुत पास में है, तो कितना अच्छा हो कि अगर मैं kanha जाऊं और kanha से barasingha को बेहोश करके जीप में डाल के यहाँ Supkhar में छोड़ दूं। तो ये विचार आने के अगले दिन मैंने सुबह सुबह रामस्वरूप को बुलाया। रामस्वरूप मेरा ड्राइवर था और जीप में बैठ के हम दोपहर तक kanha मेडो पहुंचे। वहां एक ग्रुप बारहसिंघाओं का घास चर रहा था और बाकी कुछ भी नहीं था, जंगल खाली था, क्योंकि जंगल में सारे जो जानवर होते हैं वो दोपहर में दुबक जाते हैं, धूप में रहना पसंद नहीं करता कोई जानवर। और जंगल में रह, जो व्यक्ति रहते हैं, जो गार्ड्स रहते हैं और बाकी जो भी ऑफिशियल्स रहते हैं, उनकी भी आदत जंगल के जानवरों जैसी हो जाती है जंगल में रहते रहते। तो वो भी सुबह और शाम छोड़ के वो दोपहर में वे लोग भी अपने अपने घरों में आराम करते हैं। तो कोई आदमी था ही नहीं, जानवर भी सब दुबके हुए थे, सिर्फ ये बारहसिंघाओं का ग्रुप, क्योंकि barasingha इस नियम को नहीं मानते, वो धूप में भी चरते रहते हैं। तो मैंने रामस्वरूप को एक जगह पहुंच के कहा कि रुक जाओ, और वहां रुक के एक फीमेल barasingha को निशाना बना के मैंने वो ट्रैंक्विलाइजिंग डार्ट उस पर छोड़ा। इसके पहले कि मैं आपसे आगे का वर्णन करूं, मैं एक चीज यहां बता देना उचित समझता हूं। ये जो गन थी, ट्रैंक्विलाइजिंग गन, ये डॉक्टर जे जे दत्ता जब कनाडा गए थे एक ट्रेनिंग के लिए, तो वो वहां से लेते आए थे अपने साथ, और वापस आके उन्होंने kanha जंगल को ये गन भेंट में दे दी थी। तो ये डॉक्टर जे जे दत्ता की गन थी जिससे हसन साहब ने उस barasingha को शूट किया। और शूट करने के बाद में बा, बाकी barasingha तो भाग गए, लेकिन ये जो barasingha थी ये वहीं गिर गई। और रामस्वरूप और हसन साहब ने दोनों ने जाकर के इसको उठाया और जीप के पिछले हिस्से में डाल दिया, कोई केज नहीं, कुछ नहीं। और उसको लेकर के ये Supkhar पहुंचे, और Supkhar में एक मेडो है जिसका नाम है बासफेरा। तो उस बासफेरा मेडो में इस barasingha को उन्होंने छोड़ दिया। थोड़ी देर शांत शांति से खड़ी रहने के बाद में ये barasingha चरने लगी। इसके बाद में हसन साहब ने मुझसे जो कहा वो बहुत चौंकाने वाला था। तो उन्होंने कहा कि देखो Avinash, ऐसा है, मैंने बहुत ध्यान से ये barasingha चूज की थी क्योंकि ये प्रेग्नेंट थी और हम ये जानते थे कि कुछ ही समय में इसकी फॉनिंग हो जाएगी, तो यहाँ दो barasingha हो जाएंगे। इसके बाद में हसन साहब हसन साहब ने कहा कि हम छह barasingha उसी महीने में और लेके आए Supkhar में, और वो सबके सब barasingha प्रेग्नेंट थे। क्योंकि मुझे इस बात ने बहुत चौंकाया, क्योंकि मैं बायोकेमिस्ट्री का स्टूडेंट हूँ और मैं ये जानता हूँ कि एक प्रेग्नेंट फीमेल की बायोकेमिस्ट्री एक नॉर्मल फीमेल से काफी अलग होती है और इसलिए उसको बेहोश करना खतरे को बुलाना होता है। लेकिन हसन साहब ने तो सारी प्रेग्नेंट बारासिंघाओं को ही वहाँ छोड़ा था। और फिर हसन साहब ने आगे कहा कि ऐसा है कि वो छह की छह बारासिंघाओं ने फॉनिंग की, तो वहाँ छह barasingha तो हमने वहाँ पहुँचाए थे, वहाँ पे छह फॉन्स भी जन्म ले गए। उसके बाद में दो महीनों में उनमें से चार फॉन्स गायब हो गए, वो शायद मर गए हों या किसी प्रीडेटर द्वारा खा लिए गए हों, लेकिन दो फॉन बचे रहे। तो टोटल मिला के आठ barasingha वहाँ बासफेरम बासफेरा मेडो में हो गए। अब ये ट्रांसलोकेशन जो था हसन साहब का, ये किया गया था 1978 में। तो पहला ट्रांसलोकेशन अगर आप देखें तो ये था। ऑफिशियली पहला ट्रांसलोकेशन डॉक्टर पीसी कोतवाल ने किया था 1981 में। तो अगर आप हिस्ट्री ढूँढने जाएँ barasingha ट्रांसलोकेशन की, तो आपको इसका उल्लेख कहीं नहीं मिलता है। तो इससे यह समझ में आता है हमको कि हिस्ट्री में कई दफे बहुत महत्वपूर्ण जानकारियाँ छूट जाती हैं। अब ये जो हसन साहब ने किया था, इसका कोई पे, पेपर लिखा नहीं गया और पार्क की जो अथॉरिटीज थी उनने भी इसकी चर्चा करना बिल्कुल उचित नहीं समझा। तो ये बात आपको सिर्फ दो तीन लोग ही शायद जो जीवित हैं वो बता सकते हैं कि ऐसा सही में हुआ था। तो मैंने बहुत कोशिश की इस बारे में पता लगाने की कि कोई और व्यक्ति मुझे इस बारे में बताए कि ऐसा सही में हुआ था। तो इसके बाद हम लोग जब डॉक्टर पीसी कोतवाल से मिलने गए तो ऐसी ही बातों बातों में उन्होंने एक एक दो वाक्य ऐसे कहे कि मतलब उनने ये कहा कि आप एक बार हसन साहब से पूछ के देखिए कि शायद पहला ट्रांस, ट्रांसलोकेशन मेरे भी पहले उनने किया था। बस इतना उनने कहा। लेकिन ठीक है, चलिए, हसन साहब ने मुझे ये पूरी चीज बताई थी। और इसके बाद में वहाँ का जो रिसर्च वहाँ के जो रिसर्च ऑफिसर थे kanha के, डॉक्टर पीसी कोतवाल, उनने भी इसी तरह की एक चीज मुझसे कही। तो मैं मैं ये मान सकता हूँ कि ऐसा हुआ था। Doctor Ranjit Singh, doctor PC Kotwal, doctor Rakesh Shukla, mister Abdul Gafoor, mister Chacha ji, Jumman Khan, इन सब लोगों के प्रयत्न से आज उन पर विलुप्त होने का खतरा नहीं है। आज अगर आप kanha जाएँ तो barasingha आज kanha में आपको हर जगह दिख जाएँगे।
और barasingha की आज की जो संख्या है kanha में, वो है 540। तो आज वो विलुप्त होने के कगार से बहुत दूर ले जाए गए हैं। बारासिंघाओं की कहानी अभी मैं ख़त्म कर रहा हूँ। हालांकि अभी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं मेरे पास जो कि बताने लायक हैं, लेकिन इस चीज़ को यहाँ ख़त्म करते हैं फ़िलहाल। अगर आप लोगों की इच्छा रही और अगर आप लोगों ने मुझे बताया कि आप जानना चाहते हैं, तो मैं आगे वो चीज़ें बताने के लिए प्रेरित हो सकता हूँ। धन्यवाद।